Hello students, how are you. आज हम एक्सरसाइज 8B से क्वेश्चन नंबर 17 करेंगे, ठीक है ना, from Frank EMU Books ICSE for class 9th, ठीक है ना। तो आइए चलिए क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को करने से पहले एक बार क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, देखिए क्या है। In the given figure, given figure में क्या है, A B is parallel to C D, ठीक है ना, यानी मेरा ये जो लाइन है, ठीक है ना, ये मेरा इसके पैरेलल है, ठीक। P A and P C, P A और मेरा पी सी जो है ये बाइसेक्टर्स है एंगल बी ए सी का, यानी बी ए सी का, ठीक है ना। इस एंगल को ये एंगल बाइसेक्ट हो रहा है और A C D, A C D, it means ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा और ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा। क्लियर है, क्योंकि यहाँ से ए पी और पी सी क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, ठीक है ना। तो स्टूडेंट इस प्रॉब्लम को करने से पहले आपको एक चीज़ बता दें, ठीक है। देखिए ये मेरा पैरेलल लाइन दिया हुआ है, ठीक है ना, ए बी, ठीक है ना, ए बी है, सी है, ये डी है, ठीक है ना। देखिए ये लाइन मेरा ऐसे, ठीक है ना, इसको मैंने डॉटेड लाइन से आगे बढ़ा दिया, ये भी इसके पैरेलल है, ठीक। तो ये लाइन मेरा पैरेलल है, तो ये इसका क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ट्रांसवर्सल लाइन हो जाएगा, ट्रांसवर्सल, ठीक है ना, ट्रांसवर्सल लाइन है, ट्रांसवर्स लाइन। तो स्टूडेंट एक चीज़ इसमें ध्यान दीजिएगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों को सम कर देंगे तो कितना मिल जाएगा, 180 डिग्री। इसको इसको सम करेंगे तो कितना मिल जाएगा स्टूडेंट, 180 डिग्री। इसको हम लोग बोलते हैं सम ऑफ को इंटीरियर एंगल्स। ये दोनों क्या हैं, को इंटीरियर। को इंटीरियर को अगर हम सम करेंगे तो कितना मिल जाएगा स्टूडेंट, 180 मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आइए चलिए यहाँ पे इसको देखते हैं। देखिए क्या है, एंगल बी ए सी, ठीक है ना, बी ए और C plus angle A C D, ठीक है ना। देखिए यहाँ, यहाँ से देख लीजिए, बी ए सी और ए सी डी, इनको जोड़ देंगे तो क्या मिल जाएगा, 180 degree. Sum of co interior angles, sum of co interior angles, sum of co interior ठीक है। लेकिन स्टूडेंट ये सिर्फ किसमें फॉलो होता है, पैरेलल लाइंस में। किसमें? जब पैरेलल लाइंस होगा तभी इस कॉन्सेप्ट को हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है इस स्टूडेंट। तो चलिए, ठीक है ना, देखिए टू इक्वल एंगल्स में ये डिवाइड हो रहा है। अगर हम इसको सपोज कर लें तो ये मेरा एक्स है, तो ये भी क्या हो जाएगा एक्स। अगर इसको वाई सपोज कर लें तो ये भी क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ठीक है ना। तो गिवन कंडीशन से क्या हो जाएगा, देखिए बी ए सी की वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, प्लस ए सी और डी, वाई प्लस वाई कर देंगे क्या हो जाएगा, टू वाई, और किसके बराबर होता है 180 डिग्री, तो ये 180 डिग्री रख दिया है, ठीक है ना। अब यहाँ से टू कॉमन है, कॉमन ले लेंगे, क्या मिल जाएगा, x plus y is equal to 180 degree, ठीक है। अब देखिए अब क्या करेंगे, x plus y is equal to 180 degree upon two, two one ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, ज़ीरो, कितना आ गया, x plus y is equal to 90। Clear है स्टूडेंट। एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या आ गई स्टूडेंट, 90 आ गई, ठीक है। क्या आ गया स्टूडेंट, 90। हमें वैल्यू किसकी निकालना है, ध्यान से देखिए, ए पी सी यानी ए पी सी यानी मुझे ये एंगल फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो आइए देखिए कैसे करेंगे। देखिए एक ट्रायंगल देखेंगे हमारा बन रहा है in triangle A P C, A P C, ठीक है ना। देखिए इस एंगल का सम, इस एंगल का सम और इस एंगल का सम कितना होना चाहिए, 180 according to angle sum property. तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, angle P A C, P A C में ये एंगल आ गया, ठीक है, plus angle A C P, A C P में ये वाला एंगल आ गया, plus angle C P A, ठीक है ना, सी पी ए ये कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। कॉन्सेप्ट क्या है, angle sum property, A S P, ठीक है ना, शॉर्ट फॉर्म में एंगल सम प्रॉपर्टी। तो देखिए पी ए सी का वैल्यू क्या है, पी ए सी का वैल्यू क्या है, एक्स है, प्लस ए, ठीक है ना, ए पी सी का वैल्यू क्या है, ए पी सी ही है। चलिए इसको पहले लिख देते हैं सी पी ए, सी, एक मिनट स्टूडेंट थोड़ा ध्यान दें। देखिए angle P A C, P A C का वैल्यू एक्स है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे होना चाहिए देखिए एंगल सी पी ए, यहाँ पे गलती से ये दो बार आ, आ गया है, ठीक है।
इसको थोड़ा सा चेंज कर लें, ये हो जाएगा ए सी पी, क्या हो जाएगा ए सी पी, ठीक है ना। चलिए ए सी पी, अब देखिए क्या हो जाएगा ए सी पी, देखिए मेरा पी ए सी है, पी ए सी और ए सी पी में ये, ये एंगल आ गया, तो हमने लिख दिया A C P plus angle C P A, C P A, अब बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। ए सी पी की वैल्यू क्या है, वाई है, वाई कर दीजिए plus angle C P A कितना हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है ना। तो देखिए एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आई है, 90 आई है, तो ये 90 हम यहाँ पे रख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा 90 degree plus angle C P A, क्या है C P A is equal to 180 degree, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए स्टूडेंट मेरा क्या दिया हुआ है सी पी ए और यहाँ पे क्या है ए पी सी, तो जो एंगल बीच में हो, जो, जो लेटर बीच में होगा अल्फ़ाबेट वही मेरा एंगल कंसीडर होगा। देखिए क्या है सी पी ए, यहाँ पे क्या लिखा है ए पी सी, तो हम इसको ए पी सी भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा 90 degree plus angle A P C is equal to 180 degree, ठीक है। Angle A P C is equal to 180 degree minus 90 degree. Angle A P C कितना आ गया 90 डिग्री, ठीक है ना। कितनी वैल्यू आ गई स्टूडेंट, 90 डिग्री आ गई है, ठीक है। अब स्टूडेंट हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। चलिए आइए देखिए यहाँ पे क्या है। देखिए मुझे क्या क्या दिया हुआ है। एक ट्रायंगल दिया हुआ है ए बी सी, जिसमें angle A B C B पे मेरा 90 डिग्री है, ठीक है ना। फिर बी डी ए सी के परपेंडिकुलर है, इधर मेरा ये 90 दिया हुआ है, ठीक है ना। और ये एंगल, एंगल ए कितना दिया हुआ है, 48 डिग्री दिया हुआ है। हमें फाइंड आउट क्या करना है, डी एम सी, ठीक है ना, यानी ये वाला एंगल। देखिए क्या फाइंड आउट करना है, डी एम सी, तो कौन सा एंगल आएगा, ये एंगल आ जाएगा, ठीक है ना, डी एम सी। और क्या निकालना है, angle B E M, B ये बी है, ये ई है, ये एम है, तो क्या निकालना है, फाइंड आउट करना है। क्लियर हो गया स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब चलिए देखिए मुझे एक बड़ा वाला ट्रायंगल दिख रहा है ए बी सी। देखिए in triangle A B C दिखाई दे रहा है, ए बी सी दिख रहा है, ठीक है ना।
देखिए बड़े वाले ट्रायंगल में क्या है, एंगल ए 48 है, बी 90 है, सी हम निकाल सकते हैं। आइए angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. Angle sum property, angle sum property, ठीक। ए की वैल्यू 48 है तो यहाँ पे 48 रख देंगे, प्लस बी का वैल्यू 90 है, यहाँ पे 90 पुट कर देंगे, plus angle C 180 degree, ठीक है। एंगल सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए पहले इसको ऐड कर लें, nine four thirteen one thirty eight, ठीक है ना, 180 डिग्री। एंगल सी कितना हो जाएगा देखिए, 180 degree minus one thirty eight, ten minus eight is two, यहाँ बच गया सेवन, ठीक है ना, seven minus three is four, forty two, forty two, two degree, ठीक है। एक बार फिर से चेक कर लें, ये मेरा 48 दिया, ये 90 दिया है, ऐड करेंगे तो मेरा 138 आ गया। इधर जाएंगे माइनस कर देंगे, ten minus eight is two, seven minus three is four, one minus one is zero, तो एंगल सी मेरा क्या आ गया स्टूडेंट, 42 डिग्री आ गया, ठीक है ना। इसके बाद देख लेते हैं क्या और भी कुछ डेटा दिया हुआ है, ठीक है। बी बी डी इस पर perpendicular to A C, C E bisects angle C. हाँ देखिए एक चीज़ डेटा और दिया है, सी ई लाइन एंगल सी को बाइसेक्ट करता है, ठीक है ना। सी ई लाइन मेरा एंगल सी को बाइसेक्ट करता है और एंगल सी कितना आया है 42, इसका मतलब क्या है, ये भी 21 हो जाएगा, ठीक है ना, और ये भी क्या हो जाएगा 21 हो जाएगा, क्योंकि सी ई लाइन क्या करता है, एंगल सी को बाइसेक्ट करता है। देखिए ये 21 है, ये 21 है, ठीक है ना। हमें क्या निकालना है, angle D M C, D M C, ये एंगल अननोन है, चलिए बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए इन ट्रायंगल एम डी सी, ठीक है ना, एम डी सी में क्या हो जाएगा, देखिए angle C M D, C M D, या स्टूडेंट यहाँ पे दिया हुआ है डी एम सी, तो इसी फॉर्म में लिख लें, ठीक है ना, डी एम सी ही लिख लें, डी एम सी ये एंगल हो गया, plus angle M C D, M C D, ठीक है ना, plus angle C D M, C D M, ठीक। अब देखिए डी एम सी हमें निकालना है, रहने दीजिए angle D M C, Plus angle M C D, M C D अभी कितना है, 21 आया है, ठीक है ना, 21 डिग्री। अच्छा, ये is equal to student इसमें ये 180 डिग्री हो जाएगा जो कि मिस हो गया है एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। अब देखिए क्या angle C D M, C D M की वैल्यू क्या है, 90 डिग्री, यहाँ पे 90 रख दीजिए, ठीक है ना, is equal to 180 degree. Angle D M C plus देखिए ये 1 हो जाएगा, nine to eleven, hundred and eleven degree is equal to 180 degree. Angle D M C कितना हो जाएगा, 180 degree minus 111, angle D M C ten minus one is nine, ठीक है, सेवन बच गया, स-, अ, ठीक है, seven minus one is six. तो स्टूडेंट यहाँ पे हमने देखा एंगल डी एम सी कितना आ गया, 69 डिग्री आ गया। क्या आ गया, सिक्सटी, 69 डिग्री। देखिए एक चीज़ उसके अलावा हमें और क्या निकालना है, एंगल बी ई एम, क्या निकालना है, बी ई एम, यानी मुझे ये एंगल कैलकुलेट करना है। कौन सा, ये एंगल कैलकुलेट करना है। बहुत आसानी से देखिए हम ट्रायंगल ले लें ई बी सी, हमें ये पता है, ये भी पता है, ये निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे देखें in triangle E B C, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, angle E B C plus angle E B C में ये एंगल हो गया, plus angle B C E, B C E में ये एंगल आ गया है, ठीक है ना, plus angle C E B, angle C E B is equal to 180 degree by angle sum property, ठीक है ना। Angle E B C 90 degree दिया हुआ है, 90 degree, angle B C E, B C और ई यानी ये 21 है, 21 कर दीजिए, ठीक है ना, प्लस एंगल सी ई बी, ठीक है ना, is equal to 180 degree. एक ही अननोन है, निकाल लीजिए, ये कितना आ गया 111 प्लस एंगल सी ई बी, ठीक है, कितना हो गया 180 डिग्री। तो एंगल सी ई बी कितना आ गया 180 माइनस 111, तो एंगल सी ई बी कितना आ गया 69 डिग्री। तो स्टूडेंट ये मुझे निकालना था, ये एंगल कितना आ गया मेरा 69 डिग्री आ गया, ठीक है ना।
देखिए चाहे हम सी ई बी कहें चाहे उसको बी ई एम कहें, मुझे कैलकुलेट यही एंगल करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, angle C E B is equal to same he angle है, ठीक है, केवल नेम का डिफरेंस है, और एंगल बी ई एम, ये दोनों क्या है, सेम है। और कितना आया स्टूडेंट, 69 डिग्री। क्लियर है, कितना आया ये, 69 डिग्री आया है, ठीक है स्टूडेंट। अब इसके बाद स्टूडेंट हम लोग मूव करने जा रहे हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे, जो कि, अ, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 19 पे मूव करते हैं। चलिए देखिए क्या है, ट्रायंगल पी क्यू आर है, पी क्यू और R, P Q P R के इक्वल है, पी क्यू मेरा पी आर के इक्वल है, ठीक है ना। Triangle P S R is equilateral, P S R क्या है, इक्विलेटरल है। एंगल क्यू 26 है, हमें निकालना क्या है, वाई की वैल्यू निकालनी है, यानी ये जो अननोन वेरिएबल है। स्टूडेंट एक चीज़ पे थोड़ा ध्यान दें, पी एस आर कैसा है, इक्विलेटरल है, तो इक्विलेटरल में क्या होता है, all sides equal, all sides क्या हो जाता है, एक तो सभी साइड बराबर होती हैं, और ईच एंगल कितना होता है, सिक्सटी सिक्सटी डिग्री का होता है, ठीक है ना, ईच एंगल 60 डिग्री। देखिए मेरा ये भी 60 हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा, और ये भी क्या हो जाएगा स्टूडेंट, 60 डिग्री, ठीक। तो 60 60 की ये हो गए। अब देखिए ट्रायंगल पी क्यू आर में क्या है, ट्रायंगल पी क्यू आर दिखाई दे रहा है, इसमें क्या है, P Q is equal to Q R है, ठीक है ना। तो इसके सामने के एंगल्स भी इक्वल हो जाएंगे, यानी angle Q P R, therefore angle Q P R is equal to angle P R Q, ठीक है ना, is equal to कितना हो जाएगा, देखिए ये यहाँ से यहाँ तक का एंगल पूरा क्या हो जाएगा, ये पूरा हमारा क्या हो जाएगा, इक्वल, ठीक है ना। इसको ऐसे कर दीजिए, ये पूरा एंगल बराबर है, इधर का भी और इधर का ये पूरा मेरा इक्वल हो जाएगा। देखिए ये तो मेरा 60 है और ये वाई है, तो पूरा मिला के क्या हो जाएगा, 60 प्लस वाई, इधर का भी क्या हो जाएगा 60, तो ये भी वाई हो जाएगा, तभी ये 60 प्लस वाई बनेगा, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, 60 प्लस वाई, क्लियर। आप क्या करेंगे, पी क्यू आर में हम एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। देखिए in triangle P Q R तो कि पी क्यू आर में आप क्या करेंगे, angle P plus angle Q plus angle R is equal to 180 degree by angle sum property, ठीक है। पी की वैल्यू क्या है, 60 प्लस वाई, क्यू की वैल्यू क्या है 26, तो यहाँ पे रख देंगे 26, आर की वैल्यू क्या है 60 प्लस वाई 180 डिग्री, ठीक है। 60 और 60 मिला कितना हो जाएगा 120, 120 में 26 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा student 146 plus two I is equal to 180 degree. आप क्या करेंगे स्टूडेंट, देखिए टू आई मेरा क्या हो जाएगा, ये 180 डिग्री है, ध्यान से दीजिए इधर मेरा प्लस वन एट्टी सिक्स है, इसको हम उस तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस कर दीजिए, माइनस टू आई की वैल्यू क्या आ गई, ten minus six is four, seven minus four is three, कितना आ गया स्टूडेंट थर्टी फोर डिग्री। ये मेरी टू आई की वैल्यू है। तो यहाँ से हमने देखा कि टू आई कितना आ गया है, थर्टी फोर डिग्री आ गया है, ठीक है। वाई की वैल्यू क्या करेंगे, देखिए y is equal to thirty four upon two, कितना आ गया, टू वन ज़ा two, three minus two is one, seven, fourteen degree, seventeen degree student कितना आ गया, वाई की वैल्यू कितनी आ गई स्टूडेंट सेवनटीन डिग्रीज, क्लियर है। तो यहाँ पर स्टूडेंट हमने क्वेश्चन नंबर 19 तक फुल्ली कंप्लीट किया है। I hope आप सभी लोगों को प्रॉब्लम क्लियर हो गया होगा। इससे आगे का जो भी प्रॉब्लम है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Till then all the students take care and thank you once again.